हलो फ्रेंट्स विवो वी 30 प्रो जाहां फ्रेंट्स ये फोन मार्केट में रिसेंटले लॉंच हो चुका है थोड़ा टाइम हो चुका है तो आज हम इसका रिव्यू करने वाले साथ ही मैं मैं आपको बताने वाला हो कि इस फोन में क्या मिसिंग है तो आपको अगर ये फोन पर्चेस करना है तो रूखे ज़रा ये वीडियो को पूरा देखिये त्यान से देखिये विदाव टैनी स्कीप चीहां फ्रेंट्स अगर आप कुछ भी स्कीप करोगे तो शायद आप कोई इंफोमेशन मिस भी कर सकते हो तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो में जदा बाते हो गई है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं डिस्प्ले के अगर बात किजाए फ्रेंट्स तो आपको यहाँ पे 1.5 के रिजोलूशन वाला 6.7 इच का डिस्प्ले साइज देखने क करता रहता है फ्रेंट्स यह बेहदी लाइट पॉन है 188 ग्राम केरी करता है आपके हाथ में बिल्कुल भी बल्की फिल नहीं होगा साथ ही में 2024 का यह स्लिमेस्ट पॉन है यहाँ फ्रेंट्स 7.45 mm की सीखनेस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है तो आपके आथों में यह ergonomically भी fit हो जाएगा इसके प्रोसेसर की बात की जाए तो 4 nanometer chipset वाला Mediatek Dimensity 8200 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो आपको काफी अच्छे से gaming experience प्रोड कर सकता है प्लस इस फोन को एक high level की speed और accuracy भी प्रोड कर सकता है इसमें temperature sensor के साथ large vapor chamber वाला smart cooling system मिल जाता है जिसकी वजह से इस phone को एक higher cooling area भी मिल जाता है और इसकी मुदद से आप smooth gaming कर सकते हो और lag free gaming को भी enjoy कर सकते हो बैटरी की बात की जाए तो super battery saving solution के साथ आपको double life span मिल जाता है और साथी में ये battery 80 watt first charging को support करती है जो आपके इस phone को 100% charge कर देती है केवल 48 minutes में और friends इस battery को एक बार full charge कर दोने के बाद up to 20 days का stand by time भी मिल सकता है दूसरे phone में आपको touch light मिल जाएगी लेकिन यहाँ पे aura light का use किया गया है इसकी मदद से आप better clarity के साथ pictures capture कर सकते हो high quality के portrait को भी आसानी से click कर सकते हो और aura light के साथ और aura light के बिना दोनों की picture quality में बहुत ही ज्यादा बड़ा difference देखने को मिलता है 50 Megapixel का यहाँ तो आपको selfie camera देखने को मिल जाता है जिसकी मदद से आप stunning beautiful selfie भी ले सकते हो साथी में जैस optics standard द्वारा certified किया गया है triple camera आपको rear में देखने को मिल जाता है इसमे sony imx816 का lens use किया गया है इसकी मदद से friends आप high resolution वाले video capture कर सकते हो और aura light की मदद से आप night में भी high quality resolution वाले image को भी click कर सकते हो और इतना है निए friends portrait single या तो भी portrait group photo को भी click कर सकते हो अगर friends आपके पास private pics से या तो फिर video से तो उसको store करने का और passport protected रखने का भी option यहाँ पे आपको inbuilt मिल जाता है friends यहाँ पे आपको 12GB की actual plus 12GB की virtual यहाँ 24GB की total RAM देखने को मिल जाती है जो background में up to 48 application को run करने की capacity भी रखता है बट internal memory की बात की जाए friends तो यह phone थोड़ा lagging है क्योंकि आपको यहाँ पे external memory card का सभूख नहीं मिलता है internal आपको 512GB की memory मिल जाती है इसकी मदद से 50,000 plus photos 120 plus games को इस phone में store कर सकते हो यह phone को friends IP54 के dust plus water resistance से certified किया गया जिसकी मदद से अगर wet finger से यह phone को operate किया जाए तो कोई परिशानी नहीं होती है आसानी से operate हो जाता है पिर भी मैं यह suggest करता हूँ friends की इस phone को randomly please use मत कीजिए इसमें beautifully design किया गया है shining dual tone color का use किया गया है जो color option यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं अगर आपको friends यह phone अच्छा लगा है purchase करना है तो आप देर किस बात की मैंने अपने इस video description में एक link provide किया है वहाँ पे जाए वो link पे click कीजिए once you click on the link you can reach to the buying side of this smartphone वहाँ से ही यह phone को purchase करके अपने घर पे मंगवा सकते हो मेरे इस video को like कर दीजिए share कर दीजिए मेरे चल को subscribe कर दीजिए और अगर आप मेरे चनल में पहली बार आए हो पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हो तो subscription के साथ साथ बाल notification को भी all पे set कर दीजिए ताकि आप मेरा कोई review tips गड़ और unboxing का future video मिस ना करें चलिए friends ये वीडियो को मैं यहीं end करना चाहूंगा मैं मिलता हूं आपसे next video में till then take good care of yourself and bye bye